जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
स्वागत है आपका uppsc best online coaching के इस यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग ज्योग्राफी की एक महत्वपूर्ण क्लास का डिस्कशन करेंगे। यह क्लास सभी प्रकार के स्टेट पीसीएस एग्जाम और वनडे एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आगे अपने क्लास की ओर। देखिए, इससे पहले की क्लास में हम लोगों ने वेलांचली या अनुपवन इसकी चर्चा कर रखी थी। अब हम लोग देखेंगे मरुस्थली वन, जिसे कि इंग्लिश में एरिड फॉरेस्ट कहते हैं, है ना। देखिए, मरुस्थली वन क्या होता है, नाम से पता चल रहा है कि मरुस्थल, है ना। मरुस्थली वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा 50 सेंटीमीटर से कम होती है, मतलब 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा है वहां पर मरुस्थली वन पाए जाते हैं। इनका विस्तार भारत में राजस्थान, दक्षिण पश्चिम पंजाब तथा दक्षिण पश्चिम हरियाणा में, हरियाणा में है। इन क्षेत्रों में छोटे आकार के कटीले वृक्ष एवं झाड़ियाँ होती हैं, जैसे बबूल, खेजरी, नागफनी और कहीं-कहीं मरुधानों से में खजूर के पेड़ भी मिलते हैं। इन्हें उष्णकटिबंधीय कांटेदार वृक्ष भी कहते हैं। तो देखिए, सामान्य तौर पे बस आपको इतना याद रखना है कि मरुस्थलीय वन ऐसे क्षेत्रों में मिलते हैं जहाँ पे मरुस्थल है। तो भारत में राजस्थान हो गया, है ना, दक्षिण पश्चिम पंजाब है, हरियाणा है, ये याद रखना है ना। इनमें छोटे मोटे कटीले वृक्ष होते हैं जैसे बबूल, खेजरी, नागफनी और कहीं-कहीं आपको खजूर के पेड़ भी मिलेंगे। और ये उष्णकटिबंधीय कांटेदार वृक्ष की श्रेणी में आते हैं। और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देखिए अब डेल्टाई वन के बारे में दिया। डेल्टाई वन पढ़ने से पहले कुछ ज़रूरी सूचना, यहाँ पे स्क्रीन पर कुछ नंबर देख पा रहे होंगे दोस्तों। अगर आप टीम के पेड कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं पीसीएस के कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए, तो इनमें से आप किसी भी नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त ये ज्ञान सर का व्हाट्सअप नंबर है, आप यहाँ से व्हाट्सअप के माध्यम से जानकारी ले सकते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पर दिया डेल्टाई वन के बारे में, इन्हें मैंग्रोव, दलदली या फिर ज्वारी वन भी कहते हैं। देखिए इनके नाम क्या क्या है, मैंग्रोव वन है, दलदली वन है या फिर ज्वारी वन है। ये वन गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, कृष्णा आदि नदियों के डेल्टाओं में उगते हैं। देखिए गंगा हो गया, ब्रह्मपुत्र हो गया, गोदावरी हो गया, कृष्णा हो गया, इन नदियों के डेल्टा में उगते हैं। गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा का सुंदरवन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। देखिए गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा का जो सुंदरवन है, है ना, ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है डेल्टाई वन में, है ना। इनमें सुंदरी नामक वृक्ष की बहुलता है जिसके कारण इसे सुंदरवन कहते हैं। अब सुंदरवन नाम क्यों दिया गया, क्योंकि यहाँ पे सुंदरी नामक पौधा पाया जाता है। ये वन बहुत सघन होते हैं, तो बस आपको याद रखना है कि जो भी डेल्टाई वन है ये काफी सघन होते हैं। क्योंकि डेल्टा क्या होता है, देखिए दो नदियों के बीच में जो भूमि होता है इसे डेल्टा कहते हैं। मान लीजिए एक नदी ये, एक नदी ये, ये डेल्टा है, तो यहाँ पे उचित मात्रा में मतलब नमी रहेगी और ये उपजाऊ होंगे, तो ये सघन होने की पूरी संभावना है, है ना। आगे बढ़ते हैं, देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, चार्ट के माध्यम से दिखाया गया कि भारत में किस प्रकार के वन अत्यधिक मात्रा में मिलता है। जैसे देखिए वेलांचली या फिर अनुप वन की बात करेंगे, ये जो डार्क एकदम दिखाया गया, जैसे देखिए ये रहा वेलांचली या फिर अनुप वन, यहाँ पर ये है, है ना, यहाँ पर है वेलांचली वन। इसके बाद देखिए पर्वतीय वन की बात करेंगे तो पर्वतीय वन आप ये मैप देख करके समझ सकते हैं कि जो नॉर्थ मतलब हिमालय का हिस्सा है, है ना, आप यहाँ पर देख सकते हैं सब पर्वतीय वन है, क्योंकि ये पर्वतीय श्रेणियाँ हैं यहाँ पे, है ना। आप यहाँ पर पर्वतीय वन देख सकते हैं, है ना, ये रहा। इसके बाद देखिए यहाँ पे आगे दिया उष्ण कटिबंधी कांटेदार वन, है ना। अब आप इसको देखिएगा थोड़ा सा, उष्ण कटिबंधी कांटेदार वन ये दायरा है, है ना। आगे दिया है उष्ण कटिबंधी पर्णपाती, तो उष्ण कटिबंधी पर्णपाती ये देखिए यहाँ पे पूरा ये जो ये दायरा दिख रहा है ना, ये उष्ण कटिबंधी और पर्णपाती इस श्रेणी में है, है ना। आप आराम से पूरा दायरा देख सकते हैं ये यहाँ तक, है ना, काफ़ी ज़्यादा है। इसके बाद उष्ण कटिबंधी सदाबहार या फिर अर्ध सदाबहार, है ना, तो डार्क लाइन है, आप ये सब देख सकते हो। तो आसानी से आप देख सकते हैं कि भारत में किस प्रकार का वन है और उसका क्षेत्र क्या है। अगर आप मैप को ध्यान से देखेंगे तो चीज़ें समझने में बहुत ही आसानी होगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे अन्य महत्वपूर्ण तथ्य दिया है, जैसे वनों का देश की अर्थव्यवस्था में विशिष्ट योगदान है। आर्थिक दृष्टि से सागौन, साल, शीशम, रोजवुड, देवदार, चीड़, पाइन एवं स्प्रूस अत्यधिक महत्वपूर्ण है। देखिए जो वन है ना, ये भारत की अर्थव्यवस्था में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान रखते हैं, जैसे सागौन, साल, शीशम, रोजवुड, देवदार, ये सब, है ना। देश में क्षारीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल उत्तर प्रदेश में, तो देखिए क्षारीय मृदा का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में, ये भी याद रखिएगा। कृषि के लिए महत्वपूर्ण सूक्ष्म जीवों के लिए राष्ट्रीय ब्यूरो मऊ उत्तर प्रदेश में स्थित। देखिए जो सूक्ष्म जीवों के लिए राष्ट्रीय ब्यूरो मऊ, मतलब ये कहाँ पर है? ये उत्तर प्रदेश मऊ जिले में स्थित है। ब्यूटिया मोनोस्पर्मा को जंगल की आग कहा। देखिए ब्यूटिया मोनोस्पर्मा ये जंगल की आग के नाम से जाना जाता है। इसे ढाक अथवा पलास के नाम से भी जानते हैं। देखिए पलास है ना, ये कई बार पूछा गया कि किससे आग कहते हैं, तो पलास के फूल को मतलब ये आग के जैसा लाल दिखाई देता है, इसलिए इसको ये नाम दिया जाता है। पलास के फूल को उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प घोषित किया गया, तो पलास ये उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प है। सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त बहुउद्देशीय वृक्षों का उदाहरण खेजरी। देखिए सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त जो बहुउद्देशीय पौधा है, है ना, ये खेजरी है। खेजरी वृक्ष को मरुस्थल का राजा कहा जाता है। तो मरुस्थल का राजा कौन है? खेजरी वृक्ष है। इसके बहुउद्देशीय उपयोग तथा अधिक तापमान सहन करने की क्षमता तथा कम पानी की आवश्यकता के कारण सामाजिक वानिकी कार्यक्रम में इसे वरीयता दी जाती है। देखिए अत्यधिक तापमान सहन कर सकता है, ये याद रखिएगा। आगे दिया दोस्तों, उत्तराखंड के चीड़ वनों से प्राप्त होने वाली लीसा एक महत्वपूर्ण गैर प्रकोष्ठ वन उपज है। लीसा से विरोजा तथा तारपीन का तेल बनाया जाता है, जिसका उपयोग कागज उद्योग, साबुन अथवा पेंट बनाने में होता है। उत्तराखंड में लीसा स्वरोजगार एवं ग्रामीण अर्थव्यवस्था का प्रमुख साधन है। देखिए यहाँ पे चीड़ के पौधों से लीसा प्राप्त किया जाता है और इसी लीसा से तारपीन का तेल बनाया जाता है। तो ये भी महत्वपूर्ण है, तारपीन का तेल अपने जीवन में अपने ज़रूर न देखा होगा कभी ना कभी, है ना। जो पेंट करते समय पेंट को थोड़ा डाइल्यूट करने के लिए तेल मिलाया जाता है, उसको तारपीन का तेल वो रहता है, है ना। भोजपत्र वृक्ष हिमालय क्षेत्रों में पाया जाने वाला वृक्ष है। तो ये भोजपत्र वृक्ष ये कहाँ मिलते हैं? हिमालय में मिलते हैं। पेड़ का सफ़ेद कागज़ की तरह छाल दिखने के लिए प्राचीन समय से इसका इस्तेमाल होता रहा। यह वृक्ष 4500 मीटर की ऊंचाई तक उगता है। देखिए 4500 यहाँ पे लगता है टाइपिंग की मिस्टेक है, अच्छा 4500 मीटर की ऊंचाई पर उगता है, यहाँ पे तक नहीं, मतलब इतना नहीं, इसे ऐसे समझिएगा जैसे 4500 मीटर की ऊंचाई तक ना, ये एरिया का बात बताया जा रहा है कि मतलब 4500 मीटर की ऊंचाई तक जाएंगे यहाँ तक उगेगा, है ना। मैंने इसको गलती से 4500 मीटर इसकी ऊंचाई मान ली थी, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा भ्रम हुआ। आगे कत्था खैर की लकड़ी से प्राप्त होता है। खैर वृक्ष भारत में विशेषकर सूखे क्षेत्रों में पाया जाता है। देखिए कत्था जो पान में मिलाई जाने वाली एक प्रकार की ये मतलब रसायन होती है, ये खैर के लकड़ी से प्राप्त किया जाता है और खैर ये विशेषकर सूखे क्षेत्रों में पाया जाता है। पश्चिमी हिमालय की शीतोष्ण कटिबंधीय वन पेटी 1500 से 3600 मीटर की ऊंचाई के मध्य विस्तृत है, है ना। इस पेटी में शीतल शीतोष्ण कटिबंधीय वनों का विस्तार मिलता है, जिनके प्रमुख वृक्ष ओक, फर, देवदार, स्प्रूस, चेस्टनट, सिडार और चीड़ है, है ना। यहाँ देवदार के वृक्ष अन्य वृक्षों की अपेक्षा अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, है ना। महोगनी मूलतः उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका के उष्णकटिबंधीय क्षेत्र का वृक्ष है। यह मुख्य रूप से वेस्ट इंडीज, मध्य अमेरिका और दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है। तो महोगनी के बारे में भी याद रखिएगा, है ना। अब यहाँ पर दोस्तों दिया सिंचाई और नहर, मतलब भारत में सिंचाई का प्रमुख साधन क्या है, है ना। देखिए भारत की जो सिंचाई इसका प्रमुख साधन है नहर, है ना। अब नहर से सिंचाई करने के लिए विभिन्न प्रकार के नहर तंत्र भारत में बनाए गए। तो जब हम लोग सिंचाई को पढ़ेंगे और नहर को पढ़ेंगे तो एक एक करके नहर तंत्र की भी चर्चा की जाएगी। यह क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा नहर तंत्र, क्योंकि यूपीजी के में नहर तंत्र भी देखने के लिए मिलता है। तो ये महत्वपूर्ण क्लास है जिसको हम लोग आगे पढ़ेंगे, अगली क्लास से इसकी शुरुआत करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।